Welcome to Richa kitchen point. Title तो वैसे आपने पढ़ ही लिया होगा, लेकिन आज मैं आपको मसाला चाय बनाना सिखाऊंगी बिल्कुल सही माप के साथ और सही मसालों के साथ। वैसे चाय बनाना बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन अगर सही और टेस्टी चाय बने तो मज़ा ही आ जाए। तो यहाँ मैं आपको सही मसाले चुनना बताऊंगी कि किस मसाले को आप कैसे ख़रीदें ताकि आप जब भी चाय बनाएं मसाला चाय तो आपकी चाय बहुत ज़्यादा बेहतरीन बने। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बर्तन ले लिया है, उसमें मैं डाल रही हूँ एक कप पानी और फ्लेम को हम कर देंगे लो। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। जैसे मैंने यहाँ पर ये लौंग ली है, ये देखिए लौंग कुछ हल्की सी रेडिश होनी चाहिए, ब्लैक कलर की ना हो और कुछ इतनी साफ दिखनी चाहिए। जैसे वो सूखी वाली लौंग आती है ना, आप वो ना लें, ये बिल्कुल प्योर लौंग है। तो एक लौंग सफिशिएंट है दो कप चाय के लिए। उसमें हम कूट कर डालेंगे। और यहाँ मैंने ये इलायची ली है। इलायची भी दो तरीके की निकलती है, ये देखिए, एक काले दाने वाली और एक कुछ इस तरीके से ये जो दाने दिख रहे हैं ना, ये दाने बिल्कुल ख़राब होते हैं। इस दाने वाली आप इलायची लें, जब आप खोलकर देखेंगे तो काले दाने होने चाहिए। ये बहुत अच्छा फ्लेवर लाते हैं चाय में। तो मैंने एक इलायची को उसके दाने निकाल कर कूट लिया है। अब बारी आती है काली मिर्च की। ये देखिए कितना अच्छा दाना है ना। जब हम इसको कूटेंगे तो इसके अंदर जो वाइट पार्ट है ना वो ज़्यादा निकलेगा। इससे हम अंदाज़ा लगाएंगे कि ये प्योर काली मिर्च है। तो दो काली मिर्च दो कप चाय में सफिशिएंट है, कूट कर इसमें डाल देंगे। ये है दालचीनी। दालचीनी का ये देखिए कितने बड़े बड़े टुकड़े आते हैं, जो बाज़ार वाले देते हैं ना बहुत हल्की हल्की पटचट देते हैं, आप वो ना खरीदें, इस तरीके का टुकड़ा खरीदें। और केवल इतना छोटा सा टुकड़ा ही काफ़ी है इसमें दो कप चाय में। केवल इतना सा आप देख रहे होंगे ना वीडियो में, बस इतना छोटा टुकड़ा। अब हम डालेंगे अदरक। अदरक देखिए बस आपको आधा इंच का अदरक का टुकड़ा ही घिसना है, ज़्यादा नहीं डालना। बहुत से जो मैंने देखी वीडियो एक दो की, उन्होंने तो बहुत सारा ये जो जितना पीस मैंने दिखाया अदरक का वो सारा ही डाल दिया, तो इससे क्या होगा, अदरक बहुत ज़्यादा नुकसान करेगा। आप ये सब ना डालें। अब यहाँ हम डालेंगे चाय पत्ती एक चम्मच और दो चम्मच डालेंगे चीनी। ये आप टेस्ट के अकॉर्डिंग बड़ा घटा भी सकते हैं। अगर आप कम मीठा पीते हैं तो आप चीनी को कम भी रख सकते हैं। अब हम बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको उबाल ही रहे हैं, साथ में हम डाल देंगे तुलसी का पत्ता। तो एक बड़ा सा पत्ता मैं इसमें डाल देती हूँ। अब ये देखिए अच्छे से ये उबल रहा है ना, अरोमा इसमें आ रहा है मसालों का काफ़ी अच्छे से। और इसमें हम डाल देंगे एक कप दूध प्लस थोड़ा सा और डालेंगे इसमें दूध, क्योंकि इतनी देर से जो हम पानी को उबाल रहे हैं वो क्या है, दो कप से भी कम चाय रह जाती है उबलते उबलते, इसलिए थोड़ा सा पानी और ऐड करें।
अब ये क्या है, आप कहेंगे कि नमक इतना सारा, इतना नहीं डालना, डालना है आपको केवल चुटकी भर। ये भी वैसे ऑप्शनल है, लेकिन हाँ अगर आप ये नमक डालेंगे ना तो जो आपको जैसे सर्दी खांसी जो सीने में कफ बलगम हो जाता है ना, इससे बिल्कुल छुटकारा मिल जाएगा अगर आप नमक वाली चाय ऐसे पीते हैं। इस तरीके से आप बनाएंगे ना तो आपको एक चाय में ही फ़ायदा लगेगा। अब आपको मैं उबालने का तरीका बता देती हूँ कि आप दो कप चाय बना रहे हैं तो लगभग तीन या चार उबाल ज़रूर लें। इस तरीके से जैसे ही चाय ऊपर आए वैसे ही आप गैस को बिल्कुल लो कर दें, चाय नीचे चली जाएगी। फिर उसके बाद दोबारा लें, ऐसे करके आपको तीन या चार बार करना है। इसके बाद गैस को ऑफ करना है और गर्मा गर्म चाय को कप में छान लेंगे हम। इस तरीके से जब हम चाय को बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे या लो फ्लेम पे उबालते हैं ना तो जो मसाले हमने डाले हैं उसका अरोमा बहुत अच्छा आता है। तो ये देखिए, अब हम डालेंगे चाय बनने के बाद कुछ केसर के धागे। इससे जो मसाला चाय है ना वो बहुत बेहतरीन टेस्ट आएगा इसका। आप एक बार ट्राई ज़रूर करना, साथ में मुझे बताना कि आपको मेरी ये रेमेडी कैसी लगी, मुझे कमेंट करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना।